अगर आप भी अपने बच्चों को पिलाते हैं Frooti तो हो जाएं सावधान। Frooti के इस पाउच में निकला खतरनाक कीड़ा। बच्चों को कोई भी चीज बंद पैकेट में देने से हो सकता है जान का खतरा। बच्चों के साथ खुद भी ना पिएं इन पैकेटों में बंद चीजें। आजकल आमतौर पर पाउच या छोटे पैकेटों में कुछ भी खाना या पीना ट्रेंड बन चुका है। आप कहीं भी जाएंगे तो आपको बहुत से ऐसे लोग मिलेंगे जो बंद पाउच या पैकेटों में खाते या पीते हैं। लेकिन अगर आप भी ऐसा करते हैं तो हो जाएं सावधान, क्योंकि इस तरह का खाना पीना आपके लिए जानलेवा हो सकता है और इसकी कीमत आपको अपनी जान देकर चुकानी पड़ सकती है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आपसे हम ऐसा किस लिए बोल रहे हैं, तो चलिए आपको बताते हैं। तस्वीरों में दिख रही ये मासूम सी बच्ची इसका शिकार हो चुकी है। हालांकि गनीमत रही कि बच्ची को कोई नुकसान नहीं हुआ। मिली जानकारी के मुताबिक ये घटना राजस्थान के udaipur शहर की है, जहां इस बच्ची ने अपनी पास की दुकान से एक Frooti ली, जो कि आमतौर पर रोजाना बच्चे सॉफ्ट ड्रिंक के रूप में पीते हैं, जो कि काफी पॉपुलर भी है। लेकिन इस बार बच्ची के साथ जो हुआ वो काफी खतरनाक हो सकता था। बच्ची ने Frooti के साथ मिलने वाली पाइप को इस पैकेट में डालकर पीने की कोशिश की तो ड्रिंक उसके मुंह तक नहीं पहुंच पाई, जिससे परेशान होकर उसने इसकी शिकायत अपने घर वालों से की। लेकिन घर वालों ने इस पाउच के अंदर जो देखा उसे देखकर वो आश्चर्य में पड़ गए, क्योंकि इस पाउच में एक गंदा कीड़ा पहले से ही अंदर था जो इस पतली सी पाइप में फंस गया था, जिसके कारण पाउच में भरी हुई ड्रिंक बच्ची के मुंह में नहीं पहुंच पा रही थी। जिसके बाद परिजनों ने इसकी जानकारी दी। साथ ही बच्ची के परिवार वालों ने इस मामले की जांच कराने की भी बात कही है, ताकि कोई और इंसान या इस बच्ची की तरह कोई और मासूम इसका शिकार न हो पाए।
जी, आपका नाम बता दें और ये क्या मामला हुआ ये बता दें।
मेरा नाम परवीन है और रज़ा नगर में रहते हैं हम, और हमारे पास में एक शॉप है, तो वहाँ से Frooti लेके आई थी मैं अपनी पोती के लिए।
सवीना रजा नगर।
डेढ़ साल की है मेरी पोती, तो वो क्या हमेशा पीती है तो गिरा देती है, तो मैंने सोचा कि थोड़ा मैं पी लेती हूँ और फिर इसको देती हूँ। तो जैसे मैं पीने लगी तो आ ही नहीं रही थी, तो इसका स्टोर निकाला बाहर, तो उसमें एकदम लंबा कीड़िया पूरा निकला बाहर। इस बारे में ये कहना चाहते हैं कि इसकी पूरी जांच हो कि इस तरह के प्रोडक्ट कैसे आ रहा है मार्केट में, और कि अगर किसी को भी इस तरह बच्चों को नुकसान हो जाए तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। हाँ, हमारे बच्चे में डेढ़ साल की बच्ची है और ये चीज़ हमारे घर में आई, अभी दूसरे किसी के घर में आए तो, और अगर बच्चों में किसी तरह की कोई बीमारी हो गई या कुछ फूड पॉइजन हो गया या पेट में किसी तरह की भी कोई प्रॉब्लम हो गई तो उसका जिम्मेदार कौन होगा।
आज हमारे घर में आया, किसी और के घर में आ जाए।
तो आप प्रशासन से ये कहना चाहते हैं कि इस तरह के सैंपल्स की जांच कराई जाए।
जी।